नमस्कार फ्रेंड्स, मैं doctor Heena Kudyar, plastic surgeon, the Asclepia clinic Delhi से। तो दोस्तों, इस वीडियो में आज हम बात करेंगे हेयर फॉल की बढ़ती समस्या की और उसके treatment ऑप्शंस की। हेयर फॉल बेसिकली आज की डेट में बहुत कॉमन हो गया है और बहुत सारे मेल्स एंड फीमेल्स हमारे पास ओपीडी में आते हैं इस प्रॉब्लम को लेके। तो देखा जाए मेल्स और फीमेल्स दोनों में इसका कारण थोड़ा सा डिफरेंट है। जैसे मेल्स में ये hair fall basically hormonal dependent है और हेरिडिटरी है, और बाकी और अन्य कारण भी हो सकते हैं हेयर फॉल के, जैसे कि एनवायरनमेंटल पोल्यूशन, स्ट्रेस, बढ़ता स्ट्रेस जो कि जॉब प्रोफाइल की वजह से। बट फीमेल्स में ये प्रॉब्लम बेसिकली न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी और खान पान की डेफिशिएंसी की वजह से ज़्यादातर देखी जाती है। अब मेल्स में देखा जाए तो जो हेयर फॉल है उसका एक टिपिकल पैटर्न होता है, जिसको हम एक पैटर्न बैडनेस कहते हैं। वो आ, हमारी आगे आ, जो हेयर लाइन है वहाँ से शुरू होके धीरे धीरे पीछे की तरफ आ, बढ़ता है। फीमेल्स में जो हेयर फॉल है वो बेसिकली क्या क्या करता है, उसमें बालों की थिनिंग हो जाती है और डेंसिटी थोड़ी कम हो जाती है। एक पैटर्न hair loss हमें फीमेल्स में देखने को नहीं मिलता है। अब इस समस्या का हल कैसा किया जाए, हमारे पास बहुत सारे treatment ऑप्शंस हैं। जैसे कोई भी पेशेंट हमारे पास हेयर फॉल की समस्या को लेके अगर आता है तो हम सबसे पहले उनका एक डिटेल हिस्ट्री लेते हैं और कुछ डिजीज़ेस के बारे में पूछते हैं, जैसे थायराइड प्रॉब्लम तो नहीं और कोई इश्यूज़ तो नहीं है उनको, सिस्टमिक प्रॉब्लम जो कि बाकी शारीरिक प्रॉब्लम तो नहीं है, उन इन डिजीज़ेस की वजह से भी हेयर फॉल कुछ हद तक हो सकता है। तो हम सबसे पहले जो treatment का अपना शुरुआत करते हैं वो होता है ओरल मेडिकेशन से। Oral medications basically nutritional supplements हैं जो कि हम एक साइक्लिकल थेरेपी में सबको देते हैं। इस इन साइक्लिकल थेरेपी से कुछ न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज हमारी ठीक हो जाती हैं और जो हेयर हैं हमारे कुछ इम्प्रूव हो जाते हैं, जैसे उन मतलब वो स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे, थोड़ा सा बेटर हो जाएंगे, बट उससे न्यू ग्रोथ नहीं आती है। ओरल treatment के साथ साथ हम कुछ टॉपिकल जो कि ऐसी दवाइयाँ जो कि हम लोकली लगाने के लिए देते हैं पेशेंट्स को, उनसे भी थोड़ी सी डेंसिटी इम्प्रूव होती है, थोड़ी क्वालिटी इम्प्रूव होती है हेयर की, लेकिन न्यू ग्रोथ जैसे मैंने कहा वो पॉसिबल नहीं है। इन इन treatment के साथ हमारे पास कुछ और थेरेपीज़ हैं, जैसे कि पीआरपी थेरेपी है और ग्रोथ फैक्टर कॉन्सेंट्रेट थेरेपी। अब पीआरपी थेरेपी क्या होती है? पीआरपी थेरेपी बेसिकली है प्लेटलेट रिच प्लाज्मा। इसमें हम क्या करते हैं, पेशेंट का ब्लड सैंपल लेते हैं, उसको सेंट्रीफ्यूज करके हम प्लेटलेट्स को सेपरेट करते हैं। ये जो प्लेटलेट्स हैं, हैं ये हम फिर उनके स्कैल्प में इंजेक्ट करते हैं और महीने दर महीने हमें एटलीस्ट थ्री मंथ्स तक इसको आ, करना है।
अब इस पीआरपी थेरेपी से भी यही फ़ायदा होता है कि आपका हेयर फॉल थोड़ा कम हो जाएगा, बालों की क्वालिटी इम्प्रूव हो जाती है और कुछ हद तक आप मान के चलें कि 10 से 20 परसेंट हेयर ग्रोथ होती है, बट बहुत ज़्यादा आप कोई न्यू हेयर ग्रोथ आपको देखने को नहीं मिलती है। अब इस पीआरपी थेरेपी का एक एडवांस्ड वर्जन हमारे पास आया है जिसको कि हम कहते हैं ग्रोथ फैक्टर कॉन्सेंट्रेट थेरेपी। अब ग्रोथ फैक्टर कॉन्सेंट्रेट थेरेपी और पीआरपी में डिफरेंस क्या है? बेसिकली जो पीआरपी थेरेपी है उसमें हम सिर्फ प्लेटलेट्स इंजेक्ट कर रहे थे जो कि अंदर बॉडी में जाके हमें ग्रोथ फैक्टर्स प्रोड्यूस करते थे और वो फिर एक्ट करते थे हमारी हेयर क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए। लेकिन जो ग्रोथ फैक्टर कॉन्सेंट्रेट थेरेपी है इसमें हमारे पास आ, कुछ स्पेशलाइज्ड ट्यूब्स हैं जिसमें हम प्लेटलेट से ग्रोथ फैक्टर पहले ही प्रोड्यूस करते हैं और ये ग्रोथ फैक्टर्स हम स्कैल्प में इंजेक्ट करते हैं। तो इसका फ़ायदा और इसका भी यही बेनिफिट्स हैं कि ये आपकी हेयर क्वालिटी को इम्प्रूव करता है, हेयर फॉल कम करेगा और कुछ हद तक न्यू हेयर ग्रोथ भी होती है। ये मेडिकल ट्रीटमेंट और इन सब थेरेपीज़ के साथ साथ अगर हमें लगता है कि पेशेंट को पेशेंट की स्कैल्प से रूट्स बिल्कुल गायब हो चुकी हैं, जैसे कि ये मेडिकल ट्रीटमेंट और थेरेपीज़ उन पेशेंट्स में कामयाब होगा जहाँ उनकी थोड़ी बहुत आ, मतलब हमें स्कैल्प में थोड़े बहुत बाल दिख रहे हैं, जैसे जिनकी थोड़ी डेंसिटी कम है, हेयर फॉल ज़्यादा है, वहाँ पे ये थेरेपीज़ कामयाब रहेंगी। लेकिन उन पेशेंट्स में जहाँ की बिल्कुल हेयर फॉलिकल्स बिल्कुल गायब हो चुके हैं वहाँ इनका कोई रोल नहीं है। तो मेरी सलाह आपसे यही रहेगी कि एक एक्सपर्ट के पास जाके ही आप अपनी हेयर फॉल की सारी समस्याओं का समाधान लें।